दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों होम और कार लोन सस्ता होने की उम्मीद बढ़ी है। आरबीआई के रेपो और रिवर्स रेपो रेट में कटौती की है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से चालू वित्त वर्ष 2019 और 20 के दूसरे द्विमासिक मौद्रिक समीक्षा नीति का ऐलान किया गया है। आरबीआई ने रेपो और रिवर्स रेपो रेट में 25 बेसिस पॉइंट की कटौती करने की घोषणा की है। रेपो रेट घटकर के अब पांच दशमलव सात पांच प्रतिशत और रिवर्स रेपो रेट घटकर के पांच दशमलव पांच जीरो प्रतिशत हो गया है। इस कटौती के बाद बैंकों पर कर्ज की दरें कम करने का दबाव बढ़ेगा, यानी आने वाले दिनों में होम और कार लोन की दरों में कमी हो जाएगी। आरबीआई ने ब्याज दरों की कटौती के साथ वित्त वर्ष 2019 और 20 के लिए जीडीपी ग्रोथ अनुमान में भी कटौती की है। पहले सात दशमलव दो प्रतिशत ग्रोथ का अनुमान था, जिसे अब घटाकर के सात प्रतिशत कर दिया गया है। आपको बता दें कि वित्त वर्ष 2018 और 19 की चौथी तिमाही में आर्थिक विकास दर पांच साल के निचले स्तर पर आ गई थी, जिसके चलते रिजर्व बैंक की ओर से ब्याज दरों में कटौती की गुंजाइश और आरबीआई की दरें घटाई गई है। एमपीसी के पिछले दो बैठकों में भी पॉलिसी रेपो रेट चौथाई फीसदी कटौती की चुकी है। आपको बता दें कि विश्व बैंक में आने वाले दिनों में भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर के सकारात्मक रिपोर्ट देगी। विश्व बैंक के अनुसार अगले तीन वर्ष तक Bharat की आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव पांच जीरो प्रतिशत रह सकती है। उसने कहा है कि महंगाई रिजर्व बैंक के लक्ष्य के नीचे है, जिससे मौद्रिक नीति सुगम रहेगी। इसके साथ ही ऋण की वृद्धि दर में मौजूद होने के निजी उपयोग या निवेश की फायदा होगा। आपको बता दें कि आरबीआई मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी मौद्रिक समीक्षा नीति की आज घोषणा की है। रिवर्स रेपो रेट फरवरी में दो बार रेपो रेट के कुल मिलाकर के अब तक जीरो दशमलव पांच जीरो फीसदी कटौती कर चुका है। मौजूदा समय में रेपो रेट छह फीसदी है। केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक मंत्री को इस दर पर एक दिन के लिए धन उधार देता है। नीतिगत दर से कमी के बावजूद बैंकों ने कर्ज की दर को औसतन केवल जीरो दशमलव जीरो पांच फीसदी तक की कटौती की। रिपोर्ट में कहा गया है कि नीतिगत दर में कटौती के असर का धीमा होना हमारे इस तर्क पर महत्वपूर्ण आधार है और रिजर्व बैंक जून में नीतिगत दरों को वर्तमान स्तर पर बनाए रखेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एयरटेल ने अपने तीन सौ उनचास रुपए और तीन सौ निन्यानवे रुपए के दो मंथली पोस्टपेड प्लान का बड़ा खुलासा किया है। जी हां दोस्तों, दिग्गज टेलीकम्युनिकेशन कंपनी एयरटेल पिछले महीने लॉन्च किया है। चार सौ निन्यानवे रुपए का पोस्टपेड प्लान को बदल करके तीन सौ निन्यानवे रुपए कर दिया है। वहीं तीन सौ उनचास रुपए का मंथली पोस्टपेड प्लान पहले ही मौजूद है, जो चुनिंदा सर्कलों के लिए भी उपलब्ध किया गया है। खास बात यह है कि तीन रुपए और तीन सौ निन्यानवे रुपए के मंथली प्लान को एयरटेल के best selling circle specification plan के द्वारा यह लिस्टेड किया गया है। खास बात यह है कि तीन सौ उनचास रुपए का मंथली पोस्टपेड प्लान केवल एयरटेल के आंध्र प्रदेश, दिल्ली एनसीआर, कर्नाटक, चेन्नई और तमिलनाडु सर्कल में लागू होगी। वहीं तीन सौ निन्यानवे रुपए monthly postpaid plan Andhra Pradesh, Delhi NCR, Karnataka, Chennai और तमिलनाडु को छोड़कर के अन्य सभी एयरटेल सर्कल में लागू होगा। इस प्लान की फीचर्स के बारे में बात करें तो एयरटेल ने तीन सौ उनचास रुपए के प्लान को अनलिमिटेड लोकल एसटीडी और रोमिंग कॉल के साथ साथ प्रति महीने पाँच जीबी डेटा को रोल ओवर की भी सुविधा देता है। इस पैकेज के साथ यूजर्स हर दिन 100 एसएमएस भी भेज पाएंगे और साथ ही इस प्लान के साथ एयरटेल टीवी प्रीमियम और 5G जैसे फीचर्स की भी फ्री में मुहैया कराई जाएगी। वहीं एयरटेल द्वारा किया गया तीन सौ निन्यानवे रुपए मंथली प्लान में यूजर्स चालीस जीबी डाटा रोल ओवर सुविधा के साथ पा सकते हैं। इसके अलावा अनलिमिटेड लोकल एसटीडी के साथ ही फ्री रोमिंग वॉइस कॉल के साथ प्रतिदिन 100 एसएमएस भी शामिल है। इसमें तीन सौ उनचास रुपए के प्लान भी इसी तरीके के प्लान है। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों 2024 तक हर घर में साफ पानी मोदी सरकार ने बनाया जल शक्ति मंत्रालय। जी हाँ दोस्तों, हर घर बिजली के पहुंच के बाद अब मोदी सरकार ने हर घर पीने के पानी की पहुंच पर काम कर रही है। इसके साथ ही हर घर में पीने का पानी मुहैया कराने के लिए सरकार ने जल शक्ति मंत्रालय का गठन कर दिया है। नया बना जल शक्ति मंत्रालय पहले के जल शक्ति मंत्रालय नदी विकास और गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय की जगह लेगा। इस पानी का सर्वोत्तम इस्तेमाल सुनिश्चित करेगा कि साथ ही बीजेपी ने साल 2024 तक हर घर में स्वच्छ पीने का पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। वहीं इस मंत्रालय के जरिए नदियों को जोड़ने की योजना बनाई जाएगी। इसमें पेयजल के साथ सिंचाई की भी व्यवस्था बेहतर करने की बात कही गई है। आपको बता दें कि तमिलनाडु के रामनाथपुरम में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने वादा किया था कि अगर भारतीय जनता पार्टी सरकार में आती है तो, तो उसकी सरकार एक अलग जल शक्ति मंत्रालय बनाएगी। चुनाव से पहले किया गया वादा महत्वपूर्ण था क्योंकि तमिलनाडु का अपने पड़ोसी राज्यों केवल और केवल कर्नाटक के साथ नदी जल बांटने को लेकर के कई विवाद हैं। वहीं अब गजेंद्र सिंह शेखावत इस मंत्रालय को संभालेंगे। शेखावत पहले कृषि और विकास कल्याण राज्य मंत्री थे। वह राजस्थान से जोधपुर निर्वाचन क्षेत्र से दो बार लोकसभा सांसद भी रह चुके हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, अगले 48 घंटों में केरल पहुंचेगा मानसून, दिल्ली में आएगा 15 दिन की देरी से। जी हां दोस्तों, पूरे देश में गर्मी से लोगों का जीना बहुत बेहाल हो गया है। अब भीषण गर्मी के बीच मौसम का पूर्वानुमान देने वाली एजेंसियों ने एक राहत भरी खबर दे रही है। स्काईमेट के मौसम विज्ञानी समर चौधरी ने बताया कि अगले 48 घंटों के भीतर केरल में पहुंचेगा मानसून। उन्होंने बताया है कि साल मानसून कमजोर रहेगा। वहीं दिल्ली और इसके आसपास के क्षेत्रों के लिए मानसून की सामान्य स्थिति जून के अंतिम सप्ताह में है, लेकिन इसमें 10 से 15 दिन की देरी हो सकती है। चौधरी ने बताया है कि यह पिछले पैंसठ वर्ष के दूसरे सबसे सूखा साल है। उन्होंने कहा है कि प्री मानसून के लिए साल वर्ष 135.5 मिलीमीटर, जबकि जो दर्ज की गई है वह निन्यानवे मिलीमीटर है। पंजाब और हरियाणा के कुछ राज्यों में गर्मी और लू के राहत मिली है, जहां तेज हवाओं के साथ हल्की बूंदाबांदी के कारण मौसम कुछ समय तक ले सुहाना रहा है। आपको बता दें कि इससे कई जगहों पर अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा था। वहीं चंडीगढ़ और इसके आसपास के इलाकों में भी बारिश हुई थी। वहीं हिमाचल प्रदेश में बादल छाने के साथ और जम्मू में कुछ इलाकों में सैंतीस डिग्री तापमान दर्ज की गई है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, बांग्लादेशी अभिनेत्री अंजू घोष के बीजेपी में शामिल होने पर टीएमसी ने उड़ाया मजाक, कहा वाव इंटरनेशनल पार्टी। जी हाँ दोस्तों, बांग्लादेशी अभिनेत्री अंजू घोष की बीजेपी में शामिल होने के बाद अब उनकी नागरिकता को लेकर के सवाल उठाए जा रहे हैं। इस पर पश्चिम बंगाल के बीजेपी के विपक्ष पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने सीधा निशाना साधा है। तृणमूल कांग्रेस के दीपांशु चौधरी ने बीजेपी का मजाक उड़ाते हुए कहा है कि ये असल इंटरनेशनल पार्टी है। उन्होंने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष को टैग और ट्वीट करके कहा है कि जल्द भारतीय जनता पार्टी ने बांग्लादेशी जनता पार्टी बन जाएगी, ये तो राइट चॉइस है। दिलीप घोष जी बांग्लादेशी अभिनेत्री के ज्वाइन के लिए बीजेपी वाव असल इंटरनेशनल पार्टी है। विपक्ष का दावा है कि अंजू की नागरिकता और राष्ट्रीयता का स्पष्टता की कमी है, जिस वजह से ये सवाल उठता है कि वे कैसे बीजेपी में शामिल हो सकती हैं। यह सवाल विशेष रूप से दो बांग्लादेशी अभिनेत्रियों को Bharat से बाहर भेजे जाने के बाद उठा है। बीजेपी के चुनाव आयोग के शिकायत की थी कि ये लोग राष्ट्रीय चुनाव में तृणमूल कांग्रेस के उम्मीदवारों के लिए प्रचार कर रहे हैं। आपको बता दें कि जब अंजू बीजेपी में शामिल हुई तो उनकी नागरिकता को लेकर के भी सवाल पूछा गया, जिस पर वे चुप रहीं। उन्हें दिलीप घोष ने बीजेपी का झंडा सौंप करके बीजेपी में शामिल किया है। हालांकि उसके पास भारतीय पासपोर्ट और वोटर आईडी कार्ड है। इतना ही नहीं, उनके पास इस बार के लोकसभा चुनाव में वोट भी दिया था। उनका पासपोर्ट पिछले साल जुलाई में ही जारी किया गया था। वहीं उनके वोटर आईडी कार्ड का 1 जनवरी 2002 की तारीख दर्ज है। सूत्रों का कहना है कि बीजेपी में शामिल होने से पहले amit shah के कार्यालय की ओर से उनकी नागरिकता के संबंध में कई बार जांच की गई थी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मोदी को जिताने वाले वोटरों पर मायावती का तंज, दिया बड़ा बयान। जी हाँ दोस्तों, बसपा अध्यक्ष मायावती ने बेरोजगारी शीर्ष पर और विकास दर न्यूनतम होने संबंधित आधिकारिक आंकड़ों के हवाले से केंद्र में मोदी सरकार को फिर से जिताने वाले गरीबों और बेरोजगारों पर तंज कसते हुए कहा है कि अब पछताने से क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत। मायावती ने ट्वीट करके कहा है कि श्रम मंत्रालय ने लोकसभा चुनाव के बाद अब अपने डाटा से बुरी खबर से प्रमाणित कर दिया है कि देश में बेरोजगारी की दर पिछले 45 वर्षों से सबसे अधिक 6.1% हो चुकी है। परंतु गरीबी और बेरोजगारी के शिकार करोड़ों लोगों को अब पछताने से क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत। उन्होंने देश की विकास दर कम करने पर न्यूनतम स्तर पर पहुंचने के बारे में कहा है कि देश के लिए यह अच्छी खबर नहीं है कि Bharat में आर्थिक विकास की दर घट करके 5.8 पर आ गई है, जो बहुत नीचे है। मायावती ने उनकी कृषि वजह विकास दर से घटने से बताते हुए कहा है कि सकल घरेलू उत्पाद विकास की यह दर कृषि और फैक्ट्री उत्पादन में भारी गिरावट का परिणाम है। पहले से ही कर्ज माफी त्रास देश की गरीब जनता के जीवन का सही कल्याण कैसे होगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है भारतीय नौसेना की बड़ी कामयाबी, पनडुब्बी बचाव का सफल परीक्षण किया है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय नौसेना के डीप सबमरीन रेस्क्यू व्हील डीएसआरवी का परीक्षण किया है और पानी के अंदर ही कर्मियों को पनडुब्बी में स्थानांतरित कर दिया है। डीएसआरवी और किलो दर्जनों की पनडुब्बी आईएनएस सिंधुराज के बीच सजीव अंतर्संबंध परीक्षण 2 जून को पूर्वी तट पर हुआ है। इस दौरान आईएनएस सिंधुराज संकटग्रस्त जहाज की तरह पीछे चला गया था। पानी के अंदर ही सिंधुराज से कर्मियों के डीएसआरवी में लाया गया और उसे सुरक्षित जमीन पर लाया गया है। भारतीय नौसेना ने महासागर की गहराई में कर्मियों का स्थानांतरित करने की नई क्षमता हासिल की है। इसमें पनडुब्बी संबंधित आपातकाल से निपटने की सहायता मिलेगी। नौसेना के कहा है कि पूरी प्रक्रिया भारतीय सदस्यों में ही की है और इसे प्रशिक्षण चरण को पूर्वी तट पर पूरा किया गया है। पनडुब्बी में जिस हेचों का दोनों यानों पर अंतर्संबंध किया गया है उसे भारतीय नौसेना पनडुब्बी डिजाइन प्रणाली किया गया था। यह एक नई क्षमता है जिसे भारतीय नौसेना ने हाल ही में अधिकृत किया है। इसका उद्देश्य खुद को हिंद महासागर क्षेत्र में प्रमुख पनडुब्बी रक्षक में शामिल करने का है। भारतीय नौसेना ने अपने पहले डीएसआरवी को 2018 में शामिल किया था। डीएसआरवी समुद्र तल से पनडुब्बी से मिलती है, जिसके बाद में पनडुब्बी कर्मियों को स्थानांतरित करने के लिए हेच खोलती है। नौसेना ने यह प्रणाली को ऐतिहासिक बताया है, जिसके बाद भारतीय नौसेना हिंद महासागर क्षेत्र आईओआर में पनडुब्बी रक्षा के लिए उभरेगी। नौसेना की पनडुब्बी के साथ यह दुर्घटना हो चुकी है। इसमें अगस्त 2013 में सिंधुरक्ष की दुर्घटना हो गई थी, जिसमें विस्फोट के बाद 17 कर्मियों की मौत हो गई थी।